क्या nitish kumar नहीं चाहते कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने? ये सवाल इसलिए क्योंकि आज जब पटना साहिब में मुख्यमंत्री nitish kumar जनसभा को संबोधित कर रहे थे, रविशंकर प्रसाद के लिए वोट मांगने पहुंचे थे, उस दौरान उनकी जुबान फिसलती है और वो कहते हैं कि हमारी इच्छा है, हमारे मन में ये बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मुख्यमंत्री बनाया जाए। अब भले ही nitish kumar की जुबान फिसली और ऐसी बातें वो कह देते हैं, मगर अक्सर हम ये सुनते हैं कि जुबान पे वही बात आती है जो मन में चलती है। और कई बार nitish kumar कह चुके हैं कि वो प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को देखना नहीं चाहते हैं। हालांकि ये बातें nitish kumar ने तब कही थी जब वो महागठबंधन के साथ बिहार में सरकार चला रहे थे। बिहार में जब जदयू और राजद एक साथ थी तो कई बार nitish kumar ये कहते सुनाई देते थे कि हमको नहीं पसंद है नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी जो हैं वो झूठ बोलते हैं, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं हैं। ये सारी बातें nitish kumar कहते थे और जब उनसे पूछा जाता था कि आपको प्रधानमंत्री के रूप में किसको देखना पसंद है, तो nitish kumar मुस्कुरा कर वहां से चल देते थे। nitish kumar कई बार PM बनने की, अ, सवाल पर भी चुप्पी साधते थे और मुस्कान दे देते थे, यानी कि वहां से हंसकर आगे बढ़ जाते थे। जब राजद में वो थे और जब इंडी गठबंधन उन्होंने बनाया था, लगातार इंडिया गठबंधन, अ, की जो मीटिंग्स है वो कभी पटना में, कभी मुंबई में, कभी बैंगलोर में, कभी दिल्ली में लगातार मीटिंग्स हो रही थी। उस दौरान PM चेहरा कौन होगा इंडिया गठबंधन का, ये सवाल उठाया जा रहा था। और जब जब पत्रकारों ने मुख्यमंत्री nitish kumar से ये सवाल पूछा था कि क्या आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, तो वो अरे छोड़िए ना, ये सारी बातें कहकर वहां से निकल लेते थे। लेकिन कभी भी उन्होंने ये नहीं कहा कि पागल हैं क्या, आप क्या सोच रहे हैं, हमको प्रधानमंत्री नहीं बनना। ऐसी बातें कभी भी nitish kumar ने नहीं कही थी। हालांकि nitish kumar बार-बार ये ज़रूर कहते थे कि प्रधानमंत्री के रूप में जिसको आप लोग देख रहे हैं वो आदमी ठीक नहीं है। कई बार nitish kumar ने नरेंद्र मोदी को लेकर सवाल उठाए थे, बीजेपी को बड़का झुट्ठा पार्टी भी बता दिया था। और अब आज जब nitish kumar की जुबान फिसली है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीएम के तौर पर देखने के लिए अपनी इच्छा न-, nitish kumar ने जाहिर की है, तो अब ये सवाल उठने लगे हैं कि क्या nitish kumar के मन में अभी भी वो सारी बातें चल रही हैं जो बातें वो राजद के साथ थे तो सामने आ जाती थी। राजद के साथ जब महागठबंधन की सरकार nitish kumar ने बिहार में बनाई थी तो बार-बार वो नरेंद्र मोदी को लेकर निशाना साधते थे।
और बार बार ये बातें कहते सुनाई देते थे कि PM मोदी हमको पसंद नहीं आते, बीजेपी का मतलब है बड़का झुट्ठा पार्टी, और भी तमाम जो बातें हैं वो nitish kumar के द्वारा कही जाती थी। और अब आज जब nitish kumar पटना साहिब में जनसभा को संबोधित कर रहे थे, उनकी जुबान फिसलती है और PM मोदी को सीएम बनाने की इच्छा सीएम नीतीश ने जाहिर कर दी है। हालांकि वो उनकी जुबान फिसली और थोड़ी देर बाद वो अपनी बातों को संभालते नजर भी आए और जब अगल-बगल के लोगों ने उन्हें बताया कि देखिए आप क्या बोल रहे हैं, थोड़ा सोच समझ के बोलिए, तो उसके बाद सीएम नीतीश संभलते हैं और कहते हैं कि हाँ तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं और वही रहेंगे, लेकिन एक बार अगर जुबान से बात निकल गई है तो वो तो चर्चा का विषय बनेगी और ये चर्चा का विषय खुद nitish kumar के कारण बन रही है, क्योंकि nitish kumar जब महागठबंधन के साथ थे तो बार-बार PM बनने के सवाल पर चुप्पी साधते थे और कभी भी उन्होंने इस बात से इनकार नहीं किया कि वो PM नहीं बनना चाहते। बार-बार वो प्यारी सी मुस्कान देकर साइड हो लेते थे। कई बार उन्होंने कहा कि जो होगा वो आपको देखने को मिलेगा, भविष्य में क्या होगा ये हम कैसे बता सकते हैं। ना ही साफ तौर पर वो ये बताते थे कि उनको PM बनना है, ना ही वो इस बात से इनकार करते थे कि आप लोग ये अफवाह मत फैलाइए। बाकी बार-बार वो छोटी सी मुस्कान देकर, तो कई बार ये भी सवाल उठते थे कि nitish kumar PM बनना चाहते हैं, तेजस्वी यादव को वो सीएम बनाना चाहते हैं और PM बनने के लिए दिल्ली जाने के लिए जो इच्छा है ये nitish kumar के मन में थी। और वैसे भी कहा जाता है कि अगर आप जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में आपका प्रमोशन ना हो तो काम बेकार है, और शायद इसीलिए nitish kumar को PM बनने की चाह थी। लेकिन जब इंडिया गठबंधन ने PM चेहरा के लिए nitish kumar का नाम नहीं लिया, क्योंकि उसी दौरान nitish kumar की जुबान बार-बार फिसलते जा रही थी। कई बार nitish kumar कुछ ऐसा कह जाते थे, खासकर महिलाओं को लेकर, कि देश भर में उनकी चर्चा होने लग जाती थी और यही एक बड़ा कारण बना था कि nitish kumar को इंडिया गठबंधन ने PM चेहरा नहीं बनाया था। और ये भी बातें उस वक्त चली थी जब nitish kumar शांत रहने लगे थे, कोई भी बातचीत खासकर तेजस्वी यादव से नहीं करते थे। और उसी वक्त जब वो तेजस्वी का साथ छोड़ इंडी गठबंधन का साथ छोड़ एनडीए में शामिल हुए थे, वो वही वक्त था जब ये बातें चल रही थी कि जब इंडिया गठबंधन ने PM चेहरा के लिए सीएम नीतीश का नाम नहीं लिया तो सीएम नीतीश नाराज़ हो गए और अब वो पाला बदलने के फिराक में हैं। और अब आज जब nitish kumar की ज़ुबान फिसली है और अब आज जब वो कहते हैं कि PM मोदी को हम सीएम के रूप में देखना चाहते हैं, हमारी इच्छा है कि PM मोदी मुख्यमंत्री बने। तो ये बात फिर से चर्चा में आ गई है कि nitish kumar क्या अभी भी नहीं चाहते कि 400 पार हो? क्या nitish kumar ये नहीं चाहते कि देश का अगला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो? तमाम तरह की बातें चल रही हैं, तो हमने सोचा आपको वो बातें याद दिलाई जाए कि ये बातें क्यों चल रही हैं, क्यों कहा जा रहा है कि सीएम नीतीश के मन में आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर नाराज़गी है, आज भी CM Nitish नहीं चाहते कि प्रधानमंत्री के रूप में PM मोदी को लोग देखें। बाकी चुनावी माहौल है, ऐसा में लगातार ऐसी टिकट टिप्पणी सामने आती रहती है। nitish kumar की जुबान भी फिसलती रहती है, कोई नई बात नहीं है। लेकिन इस पर वो बात याद आ गई जब nitish kumar PM बनने का सपना देख रहे थे और वो सपना टूट गया और आज उनके जुबान से वो बात निकल गई जो उनके मन में अक्सर चलती रहती है। बाकी इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.